हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चनल ट्रेवल फूर्ट नाप लोग तुनिया के आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर जो हर घुमकड़ी का दिल खुश कर देगी हाँ दोस्तों हिमाचल ने आप सभी घुमकड़े के लिए अपने सारे दोयर खोल दिये हैं अब किसी भी प्रिकार के यी रेजिस्ट्रेशन वाई पास की जरूरत नहीं है यात्रा करने के लिए दोस्तों इसी के साथ हम आफिल आये हैं हिमाचल प्रदेफ के एक बहुती खुबसूरत गाउं की जनकारी जो हम आज आपको इस वीडियो के माधन से देने वाले हैं टो दोस्तो गाउं का नाम है चित्पुल जी भारत का आखरी गाउं चित्पुल जो की हिमाचल के किन्यों डिस्टिक में इस पत्रे सたい हैं आज हम यहां तूसले में आपको पूरी जहनकारी देने वाले हैं कि आप यहां कैसे जाएं किन साथरों से यह पोछ सकते हैं कितना खर्च आता है वह आप यहां पर कहां कहां ठहरें वह क्या क्या चीज़ें भूमें तो दोस्तो इस सारी जानकारी प्राइब करने के लिए हमारे साथ आखरी तक बने रहें और हमारा पूरा वीडियो देखें दोस्तो इसके पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को तामाना बिल्कुल भी न भूलें तो चलिए दोस्तो हम आपको बताते हैं कि अगर आप चितकुल जाना चाहते हैं तो आपका जो नजदी की रेलेवेस टेशन है वो है अंबाला रेलेवेस टेशन और दोस्तों अगर आपका जो नस्दी की हवाई अड़ा है वो सिमला ही है और रोड अगर आप सडक मार्क से जाना चाहते हैं तो आपको सिमला होकर ही चितकुल जाना पड़ेगा तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया हम भी हम बाय ट्रेन चित्कुल जाने के लिए निकले थे और हमारी ट्रेन अम्बाला एस्टेशन पे आकर रुकी यहां से दोस्तों हमने करीवन 2600 रुपए में एक एनोवा करी हम 6 लोग थे इसमें दोस्तों और हम लोग ने सिमला के लिए और करीवन सिमला हम लोग 4 घंटे में सिमला पहुँछ गए है दोस्तो हमारी ट्रेन करें दो पहर में बारा बजे आई थी और हम सिम्ला लगभत चार साड़े चार बजे के आसफार पहुच चुगे थे हमने पहले से कोई होटल बुकिंग नहीं की थी हमने यहां पर होटल उना और हमें मातर 600 रूपे रूम के साफ़ से हमने दो कमरे किराए पर ले लिए और हम लोग उसी में एड्जेस्ट हो गए दोस्तो अगर आप चित्कुल जाना चाहते हैं तो यहां से HRTC की बसे भी जाती ह हैं लेकिन दोस्तो हम आपको बता दें कि अभी HRTC की बसों को खोला नहीं गया है अभी उनकी सेवाओं को बंधी रखा गया है दोस्तो हम आपको बता दें कि जो चित्कुल भारत का आखरी गाओं है वो सिमला से करीबं 200 किलोमेटर दूर इस्तित है तो दोस्तो अगर आप पाई रोड जाते हैं तो आपको 200 किलोमेटर का सफर तैय करना पड़ेगा और यह काफी लंबा सफर है आप इसमें एक दिन में यहां नहीं पहुत सकते हैं कम से कम आपको यहां पर दो स्टॉपश लेने पढ़ेंगे एक सांगला वैली में और दूसरा कलपा में फिर तीसर दोस्तों उस टाइम हमने अपनी चित्कूल की पुरियात्रा और वापस अंबाला तक छोड़ने के लिए एक टैक्सी मात्र सोलह हजार रुपए में बुक कर ली थी सबके उपर कम से कम दो सेटाही हजार रुपए का बड़न आया था लेकिन दोस्तों हम रात को नहीं निकल करने को यह बोला था तो दोस्तों वह साम हमने सिम्ला में ही मौल रोड को घूम कर विताई और वापस रूम में आकर सो गए सुवा दोस्तों हम लोग 3 बज़े ही उड़ गए थे और हमारी टैक्सी भी 3.30 बज़े के असपास मौल रोड से नीचे आकर खड़ी हो गई थी त छूं मारा जो प्रोग्राम था दोस्तों सो का चार दिन और तीन रातों का प्रोग्राम था हमें विससक्न हमें अई माह वाम होता है कि अगर रुप nurture उप तो ही रोके था अगर आट इ। हमारे पस टाइम नहीं था सलिएह भी स्टिट हों के वापस कहीं ऐस से जिगा ट्रेन को हम पकड़ सके हैं तो दोस्तों हमारा सफर शुरू हो चुका था तो हम सुभचार बजे के चले चले पूरे जो इसका जो रास्ता है नारकंडा होते हुए हम लोग गए थे नारकंडा ना आपने नाम सुनाओगा बहुत ही अच्छी प्लेस है भी रास्ता जो है वह आपको बिल्कुल भी बोरियत महसूस नहीं होगी काफ काफी अगर आप पहाड़ों के प्रेमी हैं तो आपको रास्ता बहुत आनंद से आपको भरबूर आपको एडवेंचर से भर देगा बिल्कुल और आप हिमाचल में ही पूरी तरह से हिमाचल के पहाड़ों में खो जा लोग ने एक दिन महीं रुकने का फैसला किया था दोस्तों यहां पर आसानी से हमें 1100 रुपे में रूम मिल गया था और हमने रात को यहीं बिताई आप ही अगर आएं तो आप ऐसा कर सकते हैं अगले दिन निकल के दोस्तों हम कलपा पहुचें कलपा में भी हमें 1000 रुपे आना चाहेगा मैं कहूंगा कि आप एक रात या एक दिन यहां जरूर बिताएं और अगर आप कलपा आते हैं तो इसका जो सुसाइड पॉइंट हैं वहां जाना बिल्कुल भी नमूले सुसाइड पॉइंट मतलब कमजोर दिल वालों के लिए नहीं हैं वहां बैट की फोट कर अर्ली मॉनिंग में करीबन 6-7 बजे के बीच में चितकुल के लिए निकल गए थे तीन से चार घंटे की जर्नी के बाद हम दोपैर में पहुंचे दोस्तों चितकुल और चितकुल दोस्तों पहुंचते ही समझ दी कि हमारा मतां आंके फटी रहेंगी मैं ऐसी भी दुनि करेंगी और आपका नाम अगयरा भी नोट करेंगी तो दोस्तों आप उसमें घबराएं नहीं बिलकुल तो ऐसा होता है जाते वक्त और दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि हम लोग करीविन मार्च में यहां गए थे मतलब 2019 मार्च में लेकिन आप यह समझे उस समय भी हमें स सुन्दर ना जा रहा था हम नीचे बर्फ में उत्रें काफी दिन हमने खेला फिर जैसा कि हमारे पास हमारी ट्रेन बुक थी इसलिए ड्राइवर ने कहा था कि अगर यहां रुकते हैं तो हम आगे फज़ भी सकते हैं वाकई बहुत ही नेरो रोड्स हैं बहुत ही मतलब एक सबस्क्राइब करना बिलकुल भीना बूलें दोस्तों वह जरूर से जरूर कैम्पिंग करें आपको इससे ज्यादा आनद की प्रापती और किसी में हो ही नहीं सकती हैं तो दोस्तों तो दोस्तों जैसा कि हमने आप ये जान करीति अगर आपको महात्पूर्ण लगी हूं और चितुल जाने के लिए अगर आपको प्लाइनंग में हमारी जान करने हैं मदद करें तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले और बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे आपको हमारे ऐसे ही वीडियो आगे भी मिलते रहें थेंक यू